जी हाँ दोस्तों, YouTube के इतिहास में शायद यह पहला ऐसा वीडियो होगा जिसमें आपको 15 इंच फटे और कबाड़ हो चुके plastic bucket का repair करने का एकदम sholid तरीका बताया गया है। और इस sholid तरीके से आप सिर्फ bucket ही नहीं, आप अपने घर का कोई भी plastic का सामान अगर Kat जाता है या फट जाता है तो आप इस sholid तरीके से repair करके mahino Tak use कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर सेट करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, video अच्छा लगे तो लाइक करें झट से। इसी तरह का video और भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और लगे रहे डट के, क्योंकि हमारा repair करने का अंदाज होता है जरा हट के। तो चलिए दोस्तों, video स्टार्ट करता हूँ फटाक से। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये जो plastic bucket है वह पूरी तरह से कबाड़ हो चुका है। तो दोस्तों, हम आपको बताएंगे इसका sholid तरीका से ठीक करने का। तो उससे पहले हम इसे अच्छे से क्लीन कर लेते हैं पानी की मदद से, और उसके बाद आपको बताएंगे कि आगे क्या करना है। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने इसे क्लीन कर दिया है। अब हम आपको इसका जो फटे हुए लंबाई है उसे भी यहाँ पर नाप कर दिखा देते हैं कि कितना इंच फटा हुआ है। तो चलिए हम इसे टेप की मदद से यहाँ पर इसका जो लंबाई है उसे यहाँ पर नाप लेते हैं इस तरह से। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पाए दोस्तों, ये जो plastic bucket है वह लगभग 15 इंच की लंबाई तक फटा हुआ है। आप देख सकते हैं 15 इंच की लंबाई तक फटा हुआ है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इतना बड़ा फटा हुआ तो आपको कुछ थोड़ा बहुत तो मेहनत करना पड़ेगा। तो दोस्तों, कई लोगों के मन में यह सवाल आ सकता है कि इतना मेहनत करने से अच्छा है हम इसे नया ले लें। तो दोस्तों, नया लेना एक अलग बात है और repair कर लेना एक अलग बात होता है। दोस्तों, अगर आप सक्षम है तो आप नए ले सकते हैं, मगर दोस्तों कई भाई लोग ऐसे भी होते हैं जो 100, 150, 200 रुपये का रोज़ का कमाता है और अपने परिवार चलाता है। तो दोस्तों, उन लोगों के लिए यह बहुत ही काम की चीज़ होने वाला है, जो तरीका मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, आपको स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह से आप अपने जो फटे हुए bucket है उसका repair कर पाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों पहला स्टेप हमारा यह होगा कि हम इसमें टाका लगाएंगे। दोस्तों, हम इस तरह से सुई की मदद से सिलाई तो नहीं कर सकते क्योंकि जो plastic है वह उसमें सुई नहीं घुसेगा। तो हम क्या करेंगे, सुई को आग, आग की मदद से गर्म करेंगे और गर्म करके इसमें छोटा-छोटा होल करेंगे। तो दोस्तों, होल किस तरह से करना है, कहाँ कहाँ पर करना है, हम उसे भी आपको एक्सप्लेन करेंगे। तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल थ्रू लाइटर ले लेते हैं और इसे यहाँ पर हीट करेंगे जो सुई है उसे, और गर्म करने के बाद हम सुई की मदद से छोटा-छोटा होल करेंगे। दोस्तों, आप ऐसा कीजिएगा, आप मोमबत्ती जलाकर उसमें सुई को गर्म करके होल कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको कुछ सेंटीमीटर की दूरी में आपको ऊपर और नीचे की तरफ आपको छोटा-छोटा होल करना है इस सुई की मदद से, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ तक मैंने होल करके आपको दिखा दिया। बस इस प्रकार से आपको होल करना है। आप इसका जो दूरी है उसे देखकर समझ सकते हैं, ऊपर की और नीचे की, आपको दोनों पट्टी में ही आपको होल करना है इस तरह से। तो चलिए दोस्तों हम इसी तरह से होल कर लेते हैं, आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों इस होल को करने में हमें लगभग आधा घंटे का वक्त लगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह से हमने ये जो plastic का फटे हुए bucket है उसमें इस तरह से हमने होल कर दिया है। अब इस तरह से होल करने के बाद दोस्तों हम इसमें आसानी से टाका लगा सकते हैं, आसानी से सिलाई कर सकते हैं। और दोस्तों बस सिलाई करने से ही हमारा काम नहीं चलेगा, आगे और स्टेप है उसमें हम आपको बताएंगे इसका सॉलिड तरीका। तो दोस्तों हमने इसको होल करने के लिए बड़ा सुई का इस्तेमाल किया है। तो अब हम यहाँ पर इसमें टाका लगाने के लिए इससे छोटा सुई का इस्तेमाल करेंगे। आप देख सकते हैं यह जो सुई है वह छोटा है और इससे थोड़ा पतला है। तो और दोस्तों धागे आपको कौन सा यूज करना है, जो धागे रजाई को सिलाई करने के लिए यूज किया जाता है वो धागे आपको यूज करना है, यह काफ़ी मजबूत होता है। और इस धागे को आपको डबल करके इसमें टाके लगाना है। तो दोस्तों किस तरह से आपको टाके लगाना है हम आपको उसे भी एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पर। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आप कोई भी सिरे से स्टार्ट कर सकते हैं, राइट से या लेफ्ट से। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो आपको क्या करना है, किसी भी स्टार्टिंग वाला होल है वहाँ से सुई को अंदर घुसाएंगे और उसके बाद अगले वाला ऊपर का जो होल है वहाँ से बाहर निकालेंगे, यानी कि अंदर बाहर अंदर बाहर इस तरह से आपको सुई को अल्टी पल्टी करके आपको सिलाई करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने यहाँ पर सिलाई किया है। तो ठीक इसी प्रकार से आपको जहाँ तक फटा हुआ है, जहाँ तक हमने होल किया है, सारे फटे हुए जगह में आपको सिलाई करना है और थोड़ा थोड़ा सिलाई करने के बाद आपको टाइट करते जाना है। तो दोस्तों इस तरह से हमने यहाँ पर जो फटा हुआ पूरा हिस्सा था उसको इस तरह से धागे की मदद से यहाँ पर सिलाई कर दिया है, आप देख सकते हैं। तो ठीक इसी प्रकार से आपको सिलाई कर लेना है, टाके लगा लेना है। अब दोस्तों इसके बाद हमारा अगला स्टेप होगा, इसमें जो होल है बहुत सारे होल है जिसमें आप अगर पानी यूज करेंगे तो वह बहुत ही लीकेज होगा। तो इसे हम सॉलिड बनाएंगे। तो सॉलिड बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम आपको अगला स्टेप में बताएंगे कि आप किस तरह से आप इसे सॉलिड बना सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, आपको आटे का यूज करना है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों हम यहाँ पर चावल का आटे यूज कर रहे हैं, आप चाहे तो गेहूं का आटे यूज कर सकते हैं या आप चाहे तो बेसन भी यूज कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो आटे हमने लिए हैं उसका लेप बनाना है, पेस्ट तैयार करना है। इस तरह से आपको पतला नहीं करना है, आपको गाढ़ा यहाँ पर यूज करना है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और इस लेप को दोस्तों हमने जहाँ पर टाके लगाए हैं, सिलाई की है, वहाँ पर इसे लगाना है। और इससे दोस्तों जितने सारे होल आपको दिखाई दे रहा होगा उस होल में आपको आटे को भर देना है। इससे क्या होगा कि जितना भी होल होगा उसके अंदर में आटे जाकर बैठ जाएगा, उसका जो होल होगा उसे बंद कर देगा। तो चलिए हम यहाँ पर ये जो आटे का हमने लेप बनाया है उसे इसके ऊपर लेप लगाएंगे अच्छे से और इसका जो सारे होल है वहाँ पर हम इसे अच्छे से भर देंगे, अंदर की तरफ भी और बाहर की तरफ भी। तो चलिए दोस्तों हम इसे फटाफट से इस आटे का लेप लगा लेते हैं अच्छे से।
तो इस तरह से दोस्तों हमने आटे का यहाँ पर लेप लगा रहे हैं। तो आपको भी इस तरह से लेप लगा लेना है और अंदर की तरफ से भी हम इसका जो लेप है उसे लगा लेंगे। अच्छे से प्रेस कर करके लगाना है आपको। सारे हॉल में के अंदर आपका जो आटा है वह जाकर बैठ जाना चाहिए। इस तरह से आपको इसमें आटे का लेप लगाना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर सारे जगह में आटे का लेप लगा लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा जो काम है वह सॉलिड नहीं हुआ है, तो हमें सॉलिड बनाना है। तो उसके बाद हमारा अगला स्टेप बाकी बाकी है अभी। तो हम इसे सूखने तक यहाँ पर इंतज़ार करेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पर आधे घंटे सुखाने के बाद इसका यूज करेंगे अब। तो दोस्तों इस तरह से जो लेप लगाया था वह पूरी तरह से सूख चुका है। अब दोस्तों हमारा फाइनल स्टेप आने वाला है, जिसमें ये जो सिलाई हुआ है, जो टाके लगा हुआ एकदम सॉलिड हो जाएगा। तो दोस्तों हम यहाँ पर फेविक्विक का यूज करेंगे। जी हाँ दोस्तों, फेविक्विक का यूज करने से क्या होगा, जो हमने यहाँ पर आटे का लेप लगाए हैं, जो हमने टाके लगाए हैं, उसमें फेविक्विक को अगर अच्छे से लगा देंगे तो वह एकदम सॉलिड हो जाएगा, एकदम मजबूत हो जाएगा, वह काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर जितने यहाँ पर टाके लगाए हैं, जिसमें लेप लगाए हैं, उसके पूरी तरह से इसमें फेविक्विक की मदद से सराबोर कर देंगे। एक इसको एकदम इसके ऊपर फेविक्विक लगा लेंगे ताकि ये जो आटे हैं वह जा, जो हॉल के अंदर जाकर बैठा हुआ होगा, जो आटे का हमने लेप लगाया है वह है जो होल होगा उसमें जाकर बैठा होगा, वह होल के अंदर ही स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि उसके ऊपर हम यहाँ पर फेविक्विक का यूज कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है जो आटे होगा दोस्तों वह पक जाएगा। तो हम अंदर की तरफ से भी इसमें फेविक्विक का यूज कर सक कर लेते हैं। और आप दोस्तों इसमें फेविक्विक दो तीन या जितना आपको ज़रूरत पड़ता है उतना फेविक्विक का यूज कीजिएगा। आप अच्छे से इसमें फेविक्विक जरूर लगाइएगा। तो दोस्तों इस तरह से हमने इस plastic का जो bucket था उसमें टाका लगाने के बाद, उसके बाद लेप लगाने के बाद, उसके बाद हमने यहाँ पर फेविक्विक का यूज करके इसे काफ़ी सॉलिड बना दिया है और यह काफ़ी स्ट्रांग हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर हमारा जो plastic bucket का रिपेयर है वह पूरा हो चुका है, वह एकदम सॉलिड हो चुका है। दोस्तों आप इस तरह से अपने bucket को कई महीनों तक यूज कर सकते हैं। तो चलिए तो हम इसका टेस्टिंग भी करके आपको दिखाएंगे, इसमें पानी यूज करके दिखाएंगे कि कहीं इसमें लीक तो नहीं हो रहा है। तो चलिए दोस्तों अब हम इस plastic bucket का रिपेयर कर लेने के बाद अब आपको water टेस्टिंग करके दिखाएंगे। तो दोस्तों हमारा जो plastic bucket है वह water यूज करने के लिए तैयार हो चुका है। तो दोस्तों हम आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर कार्डबोर्ड का यूज करा है, नीचे में हमने कार्डबोर्ड रख दिया है और इसके ऊपर हम इस plastic bucket को रखेंगे और पानी डालेंगे। अगर इसमें water का लीकेज होगा तो water का जो निशान है सीधे इस कार्डबोर्ड में पड़ जाएगा, जो आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देगा। तो चलिए दोस्तों हम इसमें पानी डाल लेते हैं इस bucket के ऊपर। तो यहाँ से हम तीन डिब्बे पानी डालेंगे, यानी कि टोटल इसमें पंद्रह लीटर पानी डाल दिए इसमें। और आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें जरा भी पानी लीकेज नहीं हो रहा है। तो आपको यकीन कैसे होगा? तो इसलिए तो हमने यहाँ पर जो कागज़ का कार्डबोर्ड है उसे इसके नीचे रख दिया। अगर इसमें जरा भी एक बूंद पानी लीकेज होता है तो सीधे इस कार्डबोर्ड में उसका निशान पड़ जाएगा। तो चलिए हम इस plastic bucket को ऊपर उठा कर देखते हैं कि इसमें पानी लीकेज हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए इसे उठाते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं इसमें जरा भी पानी का निशान नहीं मिल रहा है, यानी कि इसमें एक बूंद भी पानी का लीकेज नहीं हो रहा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने plastic bucket का sholid तरीके से रिपेयर करके कई महीनों तक दोबारा यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और नई Repairing video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।